नमस्कार दोस्तों, आज इस पूरे सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं सबसे पहले मैं वो आपको बताऊँ। दोस्तों आज हम इस पूरे अपने सेशन में पढ़ेंगे कि पादप जगत को हमने कैसे क्लासीफाई किया है, हमने प्लांट क्लासिफिकेशन कैसे किया हुआ है। यानी कि अगर आपको ये पहचान करनी हो कि कोई पौधा किस तरीके का दिखता है और आप उसको क्या नाम देंगे और किस तरीके से आप उसकी एक बार में उस नाम से पहचान कर सकेंगे कि हाँ चलो ये इस ग्रुप में आता है। वर्गीकरण का मतलब तो आज आप समझते ही होंगे दोस्तों। आपको ये चीज़ मालूम होगी कि वर्गीकरण पौधों का और जंतुओं का इसीलिए किया गया ताकि हम पहचान कर सकें आसानी से। और अगर हम खोजने जाएं किसी भी पौधे के बारे में कुछ भी, कोई भी कैरेक्टरिस्टिक या उसका कोई भी गुण, तो हमें ज़्यादा वक्त ना लगे। उसके लिए सारे पौधों को क्लासीफाई किया गया, उनका वर्गीकरण किया गया है। दोस्तों एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था आर एच विटेकर। वो आए और उन्होंने पांच जगत बनाए, पांच अलग-अलग जगत बनाए। यानी जगत का मतलब यहाँ संसार से नहीं है, यहाँ इसका मतलब ये है कि जो बहुत छोटे हैं, जिनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ रही है, हम उनको जीवाणु बोलते हैं। ये बात उन्होंने बताई कि हम उनको बैक्टीरिया बोलते हैं और बैक्टीरिया को हम एक अलग जगत में रखेंगे, जंतुओं को हम एक अलग जगत में रखेंगे, पौधों को अलग रखेंगे, वायरसेस को अलग रखेंगे। ये बात आर एच विटेकर ने बताई थी। दोस्तों उन्होंने पौधों के लिए जो जगत तय किया उसका नाम उन्होंने प्लांटी रखा था, यानी कि पादप जगत रखा था। पादप जगत को विभाजित किया दोस्तों उन्होंने ताकि सबको पता चल सके कि किसका कैसा गुण होता है। दोस्तों जब इसका पादप जगत के हिसाब से वर्गीकरण करने की कोशिश की गई तो उसमें सबसे मेजर बात जो ध्यान रखी गई वो ये रखी गई कि क्या पौधे फूल देते हैं, क्या पौधों में आ, किसी तरीके का लैंगिक जनन होता है, या फिर पौधे जो है वो किस तरीके के वासस्थान में मिल रहे हैं, यानी कि उनका हैबिटेट क्या है। वासस्थान का मतलब होता है कि कोई कहाँ रह रहा है, कोई कहाँ रह रहा है, यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे किसी भी पौधे या किसी भी जीव को रहने के लिए सारी चीज़ें मिल जाती हैं और उसका वासस्थान कहलाता है। तो दोस्तों उस हिसाब से उन्होंने क्या किया, एक आ, जो है फाइलम बनाया, एक संघ बनाया जिसका नाम उन्होंने थैलोफाइटा रखा। दूसरे का दोस्तों उन्होंने नाम रखा ब्रायोफाइटा, और जो तीसरा था दोस्तों उसका नाम उन्होंने रखा था टेरिडोफाइटा। ठीक है, उसका नाम क्या रखा था, टेरिडोफाइटा। और उसके बाद उन्होंने एक ऐसे भी पौधे जो है, एक पौधे, ऐसे पौधों का अलग कैरेक्टरिस्टिक बना दिया जिनकी बीज के ऊपर किसी भी तरीके की खोल नहीं होती थी या फिर होती थी, तो उसको जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म का नाम दिया। तो दोस्तों आपको याद रखना है पादप जगत को बांटा गया थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। अब आपको याद हुआ है या नहीं हुआ है, इसके लिए हम लोग थोड़ा सा इसके लिए चेक करेंगे। यहाँ पे बताइएगा थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा के बाद क्या आएगा। जाहिर सी बात है आपको याद हो गया होगा कि थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा के बाद क्या आएगा। अगर नहीं याद है तो वीडियो को फिर से पीछे करिए और इसको याद कर लीजिए।
दोस्तों थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इस प्रकार से आपके चार जो हैं पूरे विभाजन किए गए हैं चार फाइलम में, ठीक है। अब देखिए दोस्तों क्या किया गया था। सबसे पहला पैरामीटर क्या देखा गया था, क्या पौधों के पास अलग-अलग पार्ट है, यानी कि उनके पास जड़, तना, पत्तियां हैं या नहीं है। बहुत सारे ऐसे पौधे जो होते हैं जिनके पास जड़, तना, पत्तियां नहीं होती हैं और कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास होती है, ठीक है। अब दोस्तों उन्होंने क्या किया कि जिसके पास जड़, तना, पत्ती जो है नहीं पाई जाती थी उसको उन्होंने थैलोफाइटा संघ में डाल दिया, ठीक है। और फिर उसके बाद जिसके पास जड़, तना, पत्ती होती थी उसमें उन्होंने क्या देखा, उसमें उन्होंने देखा क्या उसके पास संवहनी ऊतक है, वैस्कुलर टिश्यू है। वैस्कुलर टिश्यू क्या होता है दोस्तों, आपने पढ़ा होगा कि पौधे में एक ऊतक मौजूद होता है, यानी कि कोशिकाओं का समूह एक मौजूद होता है जिसे हम जाइलम कहते हैं, X Y L M L E M, जो कि क्या करता है, पानी का संवहन करने में मदद करता है, और एक होता है जो भोजन का संवहन करने में मदद करता है। अगर वो दोनों चीज़ें किसी पौधे में पाई जाएंगी दोस्तों, सारे पौधों में वो पाया जाए जाइलम फ्लोएम ज़रूरी नहीं होता है। पहली बात तो आपको ये याद रखनी है। अगर पाया जाता है तो उसे हम वैस्कुलर टिश्यू के नाम से जानते हैं, उसे हम संवहन ऊतक के नाम से जानते हैं। और अगर नहीं पाया जाता है तो हम उसे कहते हैं कि नॉन वैस्कुलर है, यानी कि उसके पास संवहन ऊतक नहीं है, यानी कि जाइलम फ्लोएम नहीं है। तो जिसके पास भी जड़ तना पत्ती होती थी उसमें ये चीज़ उन्होंने देखना शुरू की कि क्या उसके पास जाइलम फ्लोएम है या फिर नहीं है। उसके बाद दोस्तों क्या किया उन्होंने, जिसके पास वैस्कुलर टिश्यू होता था, जिसके पास संवहनी ऊतक होता था, यानी जिसके पास जाइलम फ्लोएम होता था, उसको उन्होंने ब्रायोफाइटा संघ में डाल दिया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब जिसके पास जो है, सॉरी जिसके पास नहीं होता था, विदाउट लिखा है यहाँ पे, जिसके पास नहीं होता था उसको उन्होंने ब्रायोफाइटा संघ में डाल दिया। और जिसके पास होता था उसमें उन्होंने क्या ध्यान दिया, बीज कैसा होता है कैसा नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे हम ज़्यादा कंफ्यूज हो उससे पहले हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। हम लोग आ जाते हैं दोस्तों थैलोफाइटा में, ठीक है। अब देखिए थैलोफाइटा की क्या विशेषता थी, हम ये देखेंगे थोड़ा सा। थैलोफाइटा में दोस्तों ये विशेषता थी कि इस संघ में जितने भी पौधे थे उनके पास जड़ तना पत्तियां नहीं मौजूद होती थी। आपके आसपास में आप खुद सोचिए ऐसा कौन सा पेड़ होता है जिसके पास जड़ तना पत्ती नहीं होती है, पर वो पेड़ की कैटेगरी में आता है। तो आप बोलेंगे दोस्तों हरे भरी चीज़ों में अगर हम पौधों, सारी हरी भरी चीज़ों को अगर हम पौधा कह रहे हैं तो उसमें आपको एल्गी यानी कि काई पानी में तैरने वाला वो दिखाई देता होगा जिसके पास जड़ तना पत्ती नहीं होती है, और इसमें इसमें भ्रूण भी नहीं बनता है, इसके पास जड़ तना पत्ती नहीं होती है, इस कारण से इसके पास भ्रूण भी नहीं बनता है, याद रखेंगे।
जो भी पौधे इस ग्रुप में आते थे दोस्तों, उनको एल्गी यानी कि शैवाल या फिर आप कॉमन लैंग्वेज में उसको काई कह सकते हैं, वो उन्होंने नाम करके डाल दिया था। These plant are predominantly aquatic. ये कहाँ पाए जाते हैं? हमेशा ये आपको जल में ही मिलेंगे। अब इसके दोस्तों जो उदाहरण है, स्पाइरोगायरा है, यूलोथ्रिक्स है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ये नज़र आता है। स्पाइरोगायरा को अगर दोस्तों आप देखेंगे माइक्रोस्कोप में तो कुछ ऐसा दिखेगा जैसा कि यहाँ पे नाम दिया हुआ है स्पाइरोगायरा, कुछ बिल्कुल इसी तरीके से दिखता है। और कारा दोस्तों ये भी एक तरीके का शैवाल होता है, वो ऐसा दिखेगा। अलवा कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। क्लेमाडोमोनास जो है वो आपको इस तरीके से नज़र आएगा और यूलोथ्रिक्स इस तरीके से नज़र आएगा। ऐसे ये लोग माइक्रोस्कोप में, यानी कि ये लोग आपको ऐसे सूक्ष्मदर्शी के अंदर दिखेंगे। बात समझ में आई? अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं, आपको याद कर लेना है थैलोफाइटा का नाम कोई भी लिया तो आपको दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए, सारी काई आती है, ठीक है। एल्गी, काई, शैवाल, कुछ भी बोलिए आप उसको, ठीक है। अब दोस्तों एग्जाम में आपके क्या प्रश्न पूछता है, शैवाल के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं फाइकोलॉजी, ठीक है। फाइकोलॉजी हम शैवाल के अध्ययन को कहते हैं। इसके पास क्लोरोफिल मौजूद होता है, यानी कि इसके पास क्लोरोफिल मौजूद है तो ये अपना भोजन स्वयं बनाता होगा, ये बात आप गेस कर सकते हैं, है ना। अब उसके बाद दोस्तों इसमें संवहन ऊतक नहीं होता है, यानी कि इसके पास जाइलम फ्लोएम नहीं होता है। अब आप खुद सोचिए कि आपके पास हाथ का क्या ज़रूरत है। हाथ का यही ज़रूरत है कि आप उससे खा सकें, पी सकें और कोई काम कर सकें, है ना। अब अगर मान लीजिए आप पैर से ही खा पी सकते तो आपके पास हाथ होता ही क्यों? वही बात यहाँ पे भी है। शैवाल खुद पानी में होता है तो वो जाइलम का क्या करेगा? वो जाइलम का कुछ नहीं करेगा, उसका कोई मतलब नहीं है अगर उसके पास जाइलम रहता भी। वो उसका शैवाल का भोजन ही उसको पानी से ही प्राप्त हो रहा है और क्लोरोफिल मौजूद है, उसकी वजह से वो अपना खाना भी बना ले रहा है, तो फिर वो फ्लोएम का भी क्या करेगा? तो उसके पास जाइलम और फ्लोएम दोनों मौजूद नहीं होते हैं। इसके पास भ्रूण भी नहीं बनता है क्योंकि जड़ तना पत्ती जब है ही नहीं तो भ्रूण कैसे बनेगा? आप खुद सोचिए, उसके पास ये नहीं होता है। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, अगर ये सब नहीं होता है तो फिर ये कैसे अपना नंबर बढ़ा लेते हैं, कैसे पूरे पानी में फैल जाते हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना है, ये पानी में इसलिए फैलते हैं क्योंकि ये फ्रैगमेंटेशन करते हैं, विखंडन करते हैं। कभी भी आपने काई को देखा होगा, जितनी बड़ी काई होती है वो टूटती है, थोड़ी सी टूट जाती है और पानी में दूसरे जगह फिर से फैल जाती है। तो इनका यही होता है, इनको भ्रूण की ज़रूरत नहीं पड़ती है। भ्रूण समझते हैं क्या होता है? अगर मान लीजिए कोई भी आप इतने बड़े पर्सन बन चुके हैं या आप इतने बड़े व्यक्ति खड़े हैं सामने लोगों के, पहले आप जब बहुत छोटी अवस्था में माँ के गर्भ में थे तो आप भ्रूण अवस्था में थे, उसी को भ्रूण अवस्था कहते हैं जब आप एक सेल के रूप में सिर्फ होते हैं।
दोस्तों, ये जो शैवाल होता है, ये अपना भोजन स्वयं बनाता है क्लोरोफिल की वजह से। इस वजह से इसे हम कहते हैं कि ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं। अपना भोजन जो स्वयं बनाता है, उसे हम स्वपोषी या फिर आत्मपोषी के नाम से जानते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप किचन में खुद के खुद खुद से खाना बना रहे हैं तो आप स्वपोषी हुए। नहीं, आप खा तो पेड़ पौधों को रहे हैं, आप पेड़ पौधों पे डिपेंड हैं, आप फ़सलों पे डिपेंड हैं, तो आप परपोषी हैं, आप दूसरे के आ, को लेकर के पोषण कर रहे हैं। तो ये जो शैवाल होता है, ये क्या होता है? ऑटोट्रॉपिक होता है, यानी कि स्वपोषी होता है। इसके पास सेलुलोज की भित्ति होती है दोस्तों। सेलुलेस सेलुलोज जो है वो जितने भी हरे पौधे होते हैं सब में मौजूद होता है, यानी कि यही मदद करता है उसको एक प्लांट सेल कहलाने में, ठीक है। कोई भी प्लांट सेल तभी प्लांट सेल है जब उसके पास सेलुलोज की वॉल मौजूद है, ठीक है। ये इसकी खास बात होती है। अब दोस्तों आपको परीक्षा में और भी चीज़ें पूछी जाती है। जल का रेशम हम किसे कहते हैं? स्पाइरोगायरा। आयोडीन का निर्माण हम कैसे करते हैं? लैमिनेरिया नाम के शैवाल से। चाय और कॉफ़ी का फसल कैसे खराब होता है? सिफिलूरिस नाम के शैवाल से। एजोला नाम के फन के अंदर क्या पाया जाता है? एनाबिना एजोली नाम का एक शैवाल जो है वो मौजूद होता है। दोस्तों अब आप अगर संरचना के हिसाब से देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये वाला जो है, ये जो शैवाल का आपको इमेज दिया गया है, ये क्या है दोस्तों? ये आपका वो शैवाल है जो कि आपका लैमिनेरिया। लैमिनेरिया आपका यही है जिससे कि हम आयोडीन का निर्माण करते हैं, ठीक है। आयोडीन का निर्माण हम कैसे, कौन से शैवाल से कर सकते हैं? लैमिनेरिया नाम का शैवाल है जो आपको सूक्ष्मदर्शी में कुछ ऐसा दिखेगा और इससे आप आयोडीन का निर्माण कर सकते हैं। चाय और कॉफ़ी की फसल को ख़राब करने वाला जो शैवाल होता है दोस्तों वो ये है जो ब्राउन कलर का आपको दिख रहा है। एजोला जो है वो आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा पानी में आपको, ठीक है। इसे हम एनाबेना एजोली को भी हम यूज़ करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए, ठीक है। पौधे को नाइट्रोजन की बहुत ज़रूरत होती है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और कुछ शैवाल और भी हैं जिसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है। कुछ शैवाल ऐसे होते हैं जो कीचड़ में रहते हैं, जो कीचड़ में पाई जाती है काई जो अक्सर पाई जाती है वो कारा होती है, उसे हम कारा के नाम से जानते हैं। तालाब और किनारों पे पाए जाने वाले शैवाल आपके रेवुलेरिया कहलाते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। पानी में जो तैरता है छोटे छोटे होते हैं डाइएटम और वॉलवॉक्स, वो ग्रीन कलर के बहुत ही छोटे से होते हैं। जो इनके हाथ में है दोस्तों ये क्या है? ये रेवुलेरिया है, ठीक है। प्रोटोडर्मा जो है कछुए की पीठ पे भी आपको काई दिखती होगी, वो प्रोटोडर्मा कहलाती है। घोंगे के ऊपर जो लगती है वो क्लैडोफोरा कहलाती है। लाइकेन के बारे में आप जानते हैं दोस्तों, एक शैवाल और एक फंगस आपस में मिलके लाइकेन का निर्माण करते हैं। अगर आपको देखना है डाइएटम्स जो है वो उनका माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर कैसा होता है, सूक्ष्मदर्शी में कैसे दिखेंगे, तो बिल्कुल ऐसे दिखते हैं। पानी में बहुत छोटे दिखते हैं, पानी में कुछ इस तरीके से दिखेंगे जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है, इससे भी छोटा आप इमेजिन कर लीजिए, ठीक है। तो कुछ ऐसा सा जो है दोस्तों एल्गी की कहानी है, शैवाल की कहानी है। तो आज मैंने आपको शैवाल के बारे में बताया है।
और आप इसमें आंसर करिएगा मुझे मेरे प्रश्नों का। कमेंट सेक्शन में पादप जगत वर्गीकरण को हम थोड़ा थोड़ा करके कंप्लीट करेंगे। सबसे पहली बात कि इसका अध्ययन क्या कहलाता है? थैलोफाइटा का आप मुझे उदाहरण दीजिए, मैंने कौन कौन से शैवाल के नाम आपको बताए। तालाब या तालाब में जल जल या रेशम का उपमा किसे कहते हैं? जल का रेशम, सॉरी, जल का रेशम हम किसे कहते हैं, ये यहाँ पूछा गया है। कौन सा ऐसा एल्गी है जिसे हम जल का रेशम कहते हैं? कौन से शैवाल से आयोडीन का निर्माण होता है, यहाँ पे प्रश्न में पूछा गया है। कौन सा ऐसा एल्गी है जो आयोडीन बनाने में मदद करेगा? चाय और कॉफ़ी की फसल को प्रभावित करने वाला, खराब करने वाला जो आपका एल्गी है उसे क्या कहते हैं? अगेन आपका दोस्तों क्वेश्चन दिया गया है, कारा कहाँ मौजूद होता है? अगर आप कमेंट सेक्शन में बता देते हैं फिर हम मान जाएंगे कि आप मेरी बात ध्यान से सुने हैं। छोटा वीडियो है दोस्तों, अगर आप बता ले जाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। तालाब और नदी के झील के किनारे जो है वो पाए जाते हैं, वो कौन से शैवाल होते हैं? झील और तालाब के किनारे पाए जाने वाले शैवालों को क्या कहते हैं? जो पानी में तैरता है वो शैवाल क्या कहलाता है? कछुए की पीठ पे उगने वाला शैवाल क्या कहलाता है? अब लाइकेन और लाइकेन में शैवाल और कवक एक साथ संबंध बनाते हैं, इसे हम सहजीविता का संबंध कहते हैं। एक आंसर हम आपको बता दे रहे हैं क्योंकि हमने ये आपको नहीं बताया था। सहजीविता का मतलब होता है दोनों लोग एक दूसरे को फ़ायदा दें। अगर एक जगह पे कोई रह रहा है तो एक आदमी रेंट भर रहा है, दूसरा खाना बना रहा है, उसके बाकी के साफ सफाई वाले काम कर रहा है, तो यानी दोनों एक दूसरे के काम आ रहे हैं, उसे सहजीविता का संबंध कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और हमने यहाँ पे बात करी शैवाल के बारे में, तो उसके बारे में हमने यहाँ पे बात की और आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, जो बताया है कमेंट सेक्शन में आंसर करिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, इसको आगे बढ़ाएंगे और पादप जगत वर्गीकरण पूरा करके ही रहेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जल्दी से इसको अगर आप पढ़ लेते हैं, आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आता है, तो हम इस प्लांट क्लासिफिकेशन को ख़त्म करके इसका एमसीक्यू भी आपके सामने लेकर के आएंगे। Thank you so much दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा और एकदम मस्त रहिए।